नमस्कार साथियों, मैं yogesh mehariya, MahariaClasses के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन करता हूं। हम बात करेंगे आज दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 के बारे में। जी हां दोस्तों, महिलाओं से संबंधित एक और अधिनियम की आज हम बात करने वाले हैं। एग्जाम के दृष्टिकोण से जितने भी सवाल आपके बनने वाले हैं उन सभी को कवर करते हुए हम इस अधिनियम को पूरा पढ़ेंगे और साथ में आपको इस अधिनियम को पढ़ने के साथ एक और बातचीत समझने को मिलेगी, किसी भी अधिनियम को हमें किस प्रकार से पढ़ना है जिससे हमें लंबे समय तक वो अधिनियम, उसकी धाराएँ और उसका कंटेंट याद रहेगा। तो ये भी आपको जो हम कहें इस अधिनियम के दौरान देखने को और समझने को मिलेगा। तो चलिए साथियों, टू द पॉइंट एग्जाम के दृष्टिकोण से हम शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी से निवेदन है, जो भी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए साथी हैं उनसे आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर करें, जिससे हमारे द्वारा जितने भी जो नोटिफिकेशन वीडियोज़ अपलोड किए जा रहे हैं उन सभी के नोटिफिकेशन की जानकारी आपको समय-समय पर मिलती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। साथियों, इससे पहले हमने एक एक्ट पूरा कर लिया है। आज हम बात करेंगे दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961। तो देखिए, सबसे पहले तो हम बात करें, आपसे पहला ही सवाल ये पूछा जाएगा कि दहेज प्रतिषेध अधिनियम कब पारित किया गया या कब बना, तो आपको याद रखना है सन 1961 में। साथ में यहाँ से अन्य जो अगले सवाल बनते हैं, सबसे पहले यहाँ से आपसे पूछा जाएगा कि इस अधिनियम के अन्य नाम, यानी कि वो आपको इस प्रकार से नहीं देकर इसके कुछ अन्य नाम भी दे सकता है, जिसे हम कई बार साम आम भाषा में हम कहते हैं दहेज निषेध अधिनियम 1961, या हम सीधा कह देते हैं दहेज अधिनियम। हम इसको विवाह करार अधिनियम भी कह सकते हैं, विवाह करार निषेध अधिनियम। हम इसको एक और नाम से जान सकते हैं जिसको हम कहते हैं दहेज का देना या लेना प्रतिषिद्ध करने के लिए अधिनियम।
दहेज का देना या लेना प्रतिषिद्ध, प्रतिषेध, माफ कीजिएगा, प्रतिषेध करने के लिए अधिनियम 1961। ठीक है, तो और भी नाम है जिन्हें आप मतलब किसी भी नाम से, तो आपको यहाँ मुख्य रूप से याद रखना है जहाँ पे दहेज की बात होगी वो अधिनियम कब पारित हुआ, 1961 में पारित हुआ, पहली बात। दूसरी चीज हम बात करें विवाह करार निषेध अधिनियम, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यदि यहाँ से वो सवाल बनाता है तो आपके दिमाग में एकदम से ऐसा सवाल आएगा कि ये तो हमने कभी पढ़ा ही नहीं है। तो आपको यहाँ पर याद रखना है दहेज प्रतिषेध अधिनियम को ही विवाह करार निषेध अधिनियम के नाम से हम जानते हैं। साथ में दहेज का देना, दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है देखना, देना या लेना प्रतिषेध करने के लिए अधिनियम 1961। तो यहाँ से वो ऐसा कह सकता है दहेज का देना प्रतिषेध अधिनियम, दहेज का लेना प्रतिषेध अधिनियम, दहेज प्रतिषेध अधिनियम। ठीक है, तो यहाँ से जिस प्रकार के जो सवाल बनेंगे उन सब में आपको एक चीज़ याद रखनी है 1961। ठीक है साथियों, अब यहाँ से कुछ अन्य सवाल बनते हैं। अन्य सवाल जैसे कि जो हमारे एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण भी हैं और हमारे लिए जानना भी इंपॉर्टेंट है। पहला तो राजपत्र में अधिनियम कब प्रकाशित हुआ, यहां लिख लें आप, एक्ट का राजपत्र में प्रकाशन। तो आपको याद रखना है 20 मई 1961। साथ में हम बात करें ये अधिनियम एक्ट का लागू होना, तो एक्ट लागू कब होता है, 1 जुलाई 1961। ठीक है साथियों, अगला, इस एक्ट की प्रकृति कैसी है। कई बार ये एग्जाम में सवाल पूछा जाता है, किसी भी एक्ट के संदर्भ में आता है। संसद द्वारा जितने भी पारित अधिनियम होंगे जिनका उल्लेख संविधान में नहीं है वे सभी सांविधिक प्रवृत्ति के होते हैं। ठीक है, जिनका वर्णन संविधान में है उन्हें हम संवैधानिक एक्ट के नाम से जानते हैं। चलिए, इसके बाद में एक्ट की प्रकृति हमने कंप्लीट कर ली है, तो साथ में साथियों अब यहां से अगला सवाल ये बनता है कि इस एक्ट में हम बात करें अध्याय कितने हैं, तो एक्ट में अध्याय शून्य है साथियों। और साथ में इसी एक्ट में हम बात करें, यहाँ तक आप इसको सेम यहाँ से लिख देता हूँ मैं, थोड़ा यहाँ से लिख लीजिएगा आप। एक्ट में धाराएं कितनी हैं, तो आपको याद रखना है साथियों, धाराएं टोटल 10 धाराएं इस एक्ट के अंदर विद्यमान है। यानी कि इस एक्ट में किसी अध्याय का वर्णन नहीं किया गया है, जैसा हमने पिछले एक्ट में पढ़ा था, वहां पर अध्याय थे, उन अध्यायों के अंदर धाराओं का वर्णन था। यहां पर हम बात करें तो मुख्य रूप से आपकी केवल 10 धाराएं हैं। अब यहां से जो सवाल बनने हैं वो सीधे बनने हैं। मुख्य रूप से आपका एक तो ये सवाल बनता है वाजिब कि दहेज निषेध अधिनियम कब लागू हुआ, 1 जुलाई 1961 को। दूसरा ये सवाल बनता है कि दहेज निषेध अधिनियम की प्रकृति कैसी है, सांविधिक। आपके सामने चार ऑप्शन होंगे, संवैधानिक, सांविधिक, इसके बाद में आएगा उपरोक्त दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं, कौन सा होगा, सांविधिक, या अन्य कोई भी ऑप्शन हो सकते हैं। साथ में दहेज निषेध अधिनियम में अध्याय कितने हैं, शून्य। दहेज निषेध अधिनियम में कितनी धाराएं हैं, टोटल 10 धाराएं हैं। ठीक है साथियों, तो यहाँ से आपके जो सवाल बनते थे वे मुख्य रूप से आपके सारे क्लियर हो गए हैं। अब साथियों इसके बाद में आपके सामने जो ये टोटल 10 धाराएं हैं, इन 10 धाराओं को हमें पढ़ना है और इन 10 धाराओं से जो सवाल बनते हैं वो किस प्रकार से बनेंगे, कौन-कौन से बनेंगे। देखो साथियों यहाँ पर दो चीज़ें हैं, मैं आपको बताऊं, 10 तो जो है हम कहें प्रधान धाराएं हैं और इसके साथ जो बाद में जो कुछ धाराएं जोड़ी गई वो टोटल 3 धाराएं और हैं। देखो एक तो 4 जोड़ी गई और इसके बाद में जो है आठ ए आठ बी, तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि टोटल अभी हम इसकी बात करेंगे, आपको मैं समझाऊंगा कैसे जो बाद में धाराएं जुड़ी हैं वो। अच्छा, उससे संबंधित यहां से एक और सवाल बनता है और ये काफी इंपॉर्टेंट है। एक्ट में संशोधन हुआ, कब हुआ, कितनी बार हुआ? तो एक्ट में संशोधन अब तक जो है 2 बार हुआ है भाई। कितनी बार हुआ है? 2 बार। कब कब हुआ? एक तो उन्नीस सौ चौरासी में और एक 1986 में। दोनों ही इंपॉर्टेंट है। और यहां से आप मान के चलिएगा जब सवाल बनेगा तो बहुत ही ऑथेंटिक और स्टैंडर्ड सवाल आपके एग्जाम में आने वाला है कि दहेज निषेध अधिनियम में संशोधन कब किया गया? उन्नीस सौ चौरासी में, उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ अट्ठासी में और 1990 में। और आपके सामने ऑप्शन होंगे A, A B, A B C, A B C D. तो आपको याद रखना है उन्नीस सौ चौरासी और छियासी में संशोधन हुआ। कितनी बार हुआ? 2 बार किया गया है। तो ठीक है साथियों, यहाँ से आपके जो सवाल बनते थे वे क्लियर हो गए। अब हम बात करेंगे मुख्य रूप से जो आपकी मूल एक्ट के अंदर 10 धाराएं थी वे कौन सी थी, प्लस इसके साथ में जो बाद में अन्य धाराएं जोड़ी गई उनके बारे में भी हम बात करेंगे। यानी कि हमें यहाँ से इन धाराओं को याद करना जरूरी है, क्योंकि यदि हमें ये धाराएं याद होंगी तो हमें एक्ट के अन्य प्रावधान याद करने में सहूलियत रहेगी, आसानी रहेगी। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। फटाफट से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि हम आगे आपकी 10 धाराओं के बारे में बात कर सकें।
तो साथियों, अब हम बात करेंगे इस अधिनियम से संबंधित जो हमने धाराओं की बात की थी कि भाई हम धाराएं इस अधिनियम में यदि हम देखें तो मूल अधिनियम में 10 धाराएं थी और बाद में जो है इन्हीं के साथ में सहयोग में 3 धाराएं जुड़ी गई, अर्थात टोटल कितनी धाराएं पढ़नी है हमको, 13 धाराएं पढ़नी है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं धारा 1। धारा 1 संक्षिप्त नाम, जैसा हम हमेशा act में पढ़ते हैं, संक्षिप्त नाम, विस्तार व प्रारंभ होने की तिथि। यानी कि धारा 1 में हम बात करें प्रत्येक अधिनियम में इन तीन चीज़ों का प्रावधान होता है। उस अधिनियम का संक्षिप्त नाम, उसका विस्तार कहाँ तक होगा, उसके प्रारंभ होने की तिथि क्या होगी। चलिए इसके बाद में हम बात करें धारा 2। धारा 2 हम बात करें तो यहां प्रावधान करता है धारा 2 दहेज की परिभाषा। इस act में अन्य कोई परिभाषा नहीं है, केवल धारा 2 में दहेज की परिभाषा का प्रावधान किया गया है साथियों। इसके बाद में हम बात करें धारा 3, दहेज देने व लेने दोनों के लिए शास्ति। अब देखो यहां पर ये बार बार इस शास्ति शब्द का प्रयोग होगा तो आपको यहां पर समझना है इसका अर्थ है दंड एवं जुर्माना। ठीक है, बार बार इस शब्द का प्रयोग होगा। आगे हम बात करें धारा 4, दहेज मांगने के लिए शास्ति। दहेज मांगने के लिए शास्ति का प्रावधान यानी कि दंड या जुर्माने का प्रावधान। इसी के साथ धारा 5, ये माफ कीजिएगा पहले हम धारा 4 क की बात कर लेते हैं। धारा 4 क बात करती है विज्ञापन पर पाबंदी।
ठीक है साथियों, इसी के बाद हम आगे बात करें धारा पाँच, तो आपकी धारा पाँच प्रावधान करती है दहेज लेने या देने के लिए करार का शून्य होना। दहेज लेने व देने के लिए करार का शून्य होना। ठीक है, आगे हम बात करें धारा छः के बारे में, तो धारा छः प्रावधान करती है दहेज का पत्नी या उसके वारिसों के लिए, उसके वारिसों के फायदे के लिए होना। साथ में हम बात करें धारा सात प्रावधान करती है अपराधों का संज्ञान। ठीक है साथियों, अब इसके बाद में हम बात करें धारा आठ। आपको नजर आ रहा है नहीं आ रहा? चलिए अपन एक और यहां पर धारा लिख सकते हैं, धारा आठ। धारा आठ प्रावधान करती है अपराधों का कुछ प्रयोजनों के लिए संज्ञेय या जमानतीय या समनीय होना। ए माफ कीजिएगा एक मिनट, चलिए लिख देता हूं, यहीं लिख देता हूं। अपराधों का कुछ प्रयोजनों के लिए संज्ञेय, जमानतीय, इसको मैं ऊपर लिख रहा हूं, यहां पर आप इसको लिख लीजिएगा, और असमनीय होना। ठीक है, यहां लिख दिया मैंने। तो यहां से धारा आठ तक के प्रावधान हमारे क्लियर हो चुके हैं। अब हम बात करें धारा आठ क और धारा आठ ख।
धारा 8 प्रावधान करती है कुछ मामलों में सबूतों का भार। और यहां हम बात करें धारा 8 दहेज निषेध अधिकारी की नियुक्ति, दहेज प्रतिषेध या दहेज निषेध अधिकारी की नियुक्ति। साथ में दोस्तों धारा 9 प्रावधान करती है केंद्र सरकार द्वारा, केंद्र सरकार की नियम बनाने की शक्ति। साथ में हम बात करें तो आपकी धारा 10, यहीं लिख रहा हूं मैं, आप थोड़ा इधर लिख लीजिएगा। धारा 10 राज्य सरकार की नियम बनाने की शक्ति। अब आपके सामने मैंने जो टोटल धाराएं लिखी हैं, तो आप जब गिनती में गिनेंगे तो आपके सामने 10 धाराएं हैं, लेकिन इसके अतिरिक्त जैसे मैंने आपको बताया था कि 3 धाराएं, 1, 2 और 3, यानी कि 10 प्लस 3 ये अन्य धाराएं टोटल कितनी हो गई, 13 धाराएं हो गई, यानी कि 3 धाराएं बाद में जोड़ी गई हैं। तो चलिए साथियों यहां से बात करते हैं, हम एक एक धारा को समझेंगे कि इसमें क्या प्रावधान किए गए, कैसे प्रावधान किए। हालांकि इसके ऊपर हम विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे, एक एक धारा को हम पढ़ेंगे, उसके अंदर क्या प्रावधान है, सरकार के द्वारा कौन से प्रावधान किए गए हैं इस अधिनियम में, दहेज को लेने देने के लिए, अपराध करने के लिए क्या जुर्माना होगा, क्या दंड होगा, प्रत्येक चीज का हम विश्लेषण करेंगे। लेकिन सबसे पहले हमें ये 10 धाराएं याद होनी चाहिए, तभी हम आगे की जो अध्ययन सामग्री पढ़ेंगे वो हमारे अच्छे से समझ में आएगी। चलिए सबसे पहले धारा 1, धारा 1 में इस अधिनियम का संक्षिप्त नाम, तो संक्षिप्त नाम क्या है, दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961। विस्तार, वर्तमान में विस्तार संपूर्ण भारत में है। प्रारंभ होने की तिथि जैसा कि मैंने आपको बताया 1 जुलाई 1961। आगे हम बात करें दहेज की परिभाषा। धारा 2 में क्या है, दहेज की परिभाषा। तो ये परिभाषा हम जब इस इस धारा को अभी हम पढ़ेंगे वापस एक एक धारा को, तब हम समझेंगे। दहेज यहां समझना, यहां से जो सवाल बनते हैं उनकी बात मैं कर रहा हूं। दहेज देना, देखो व लेना दोनों के लिए शास्ति, दंड या जुर्माना, यानी कि दहेज देना भी जुर्माना है और दहेज लेना भी क्या है, अपराध है। हम बात करें दहेज लेना और देना दोनों ही अपराध की श्रेणी में आता है साथियों, ठीक है। तो दहेज देने के लिए भी दंड का प्रावधान है और दहेज लेने के लिए भी दंड का प्रावधान है। अब साथ में धारा चार, दहेज मांगने के लिए शास्ति, यानी कि दहेज की मांग करने के लिए दंड या जुर्माने का निर्धारण धारा चार में किया गया है। अब यहां से एक चीज आप काफी इंपॉर्टेंट जो आपके सवाल बनेंगे धारा तीन और धारा चार में से आपका क्या बनेगा देखना। दहेज देने के लिए दंड का प्रावधान किस धारा के अंतर्गत किया गया है? सीधा सा सवाल है, कोई फेरबदल नहीं है। दहेज देने के लिए दंड का प्रावधान है, यदि आपने धारा मुख्य रूप से पढ़ी है तो आपको पता होगा धारा तीन, ठीक है। वहीं आपसे सवाल पूछता है कि दहेज मांगने के लिए दंड का प्रावधान है, तो आपके सामने चार ऑप्शन होंगे, धारा दो, धारा तीन, धारा चार, धारा पांच। मांगने के लिए, क्योंकि मुख्य रूप से जब हम एग्जाम में पढ़ते हैं तो आपने जितनी बुक्स पढ़ी उन सब में धारा तीन और चार को ज्वाइंट मिक्स करके दे रखा है। साथियों आपको यहाँ पर मिक्स नहीं पढ़ना है, इसको अलग-अलग रूप से पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पर सवाल अलग-अलग रूप से ही आपसे पूछा जाएगा। तो यानी कि दहेज मांगने के लिए दोनों में यही डिफरेंस है। चार, धारा चार में तो क्या है, दहेज की मांग की जा रही है, और धारा तीन में दहेज लिया गया या दिया गया उसके लिए दंड का प्रावधान है। इसके अतिरिक्त धारा चार के ये बाद में जोड़ी गई, ये विज्ञापन पर पाबंदी लगाती है। विज्ञापन पाबंदी कैसे? देखिए, समाचार पत्रों के माध्यम से कोई भी व्यक्ति अपने पुत्र या पुत्री या नातेदार किसी भी का भी जो है शादी का कोई विज्ञापन देता है और उसके एवज में कोई शर्त रखता है। शर्त मतलब ऐसी रखता है, वो कहता है कि भाई मैं आपको जो है अपनी संपत्ति में कुछ हिस्सा दूंगा, प्लॉट दूंगा, मकान दूंगा, गाड़ी दूंगा, आप समझ रहे हैं। यानी कि कोई भी ऐसे मूल्यवान प्रतिभूति जो दहेज निषेध अधिनियम की धारा के अंतर्गत आती है, परिभाषा के अंतर्गत आती है, तो ऐसी कोई भी जो हम विज्ञापन ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं दे सकता। ना तो कोई विज्ञापन ऐसा अखबार में देगा और ना अखबार वाला ऐसा कोई विज्ञापन छापेगा। दोनों के लिए हम बात करें जुर्माने और दंड का प्रावधान धारा चार क में किया गया है। चलिए आगे हम बात करते हैं धारा पांच। धारा पांच कहती है दहेज लेने और देने के लिए करार का शून्य होना। जैसे मैंने अभी आपको बताया था ना पहले, करार अधिनियम, तो ठीक है यही है वो, ठीक है, दहेज करार अधिनियम। तो आपके सामने हम बात करें दहेज लेने और देने के लिए यदि कोई करार किया गया है, कोई एग्रीमेंट किया गया है शादी से पहले, शादी के समय या शादी के बाद में कि साहब हम दहेज के रूप में आपको इतना पैसा या इतना जो हम कहें प्लॉट, मकान, कुछ भी मूल्यवान प्रतिभूति हम आपको देंगे, तो इस प्रकार का कोई भी यदि एग्रीमेंट किया गया है तो वो जिस रूप में किया गया है तब से ही वो शून्य माना जाएगा, वो प्रभाव में नहीं आएगा, उसके आधार पे कोई व्यक्ति कोर्ट में नहीं जा सकता है साथियों। चलिए आगे हम बात करते हैं दहेज का पत्नी या उसके वारिसों के फायदे के लिए होना। चलिए इसको एक लाइन में ऐसा समझते हैं कि मान लीजिए पत्नी के अतिरिक्त किसी व्यक्ति ने दहेज ग्रहण किया। हमारे यहाँ पुराने ज़माने में बाल विवाह प्रथा प्रचलित थी, आप सभी को पता होगा। तो महिला 18 साल की नहीं होती थी, तो ऐसी सिचुएशन में जो है पत्नी के हम बात करें जैसे उसकी महिला के नातेदार द्वारा जो है दहेज ग्रहण कर लिया जाता था, तो 18 साल की उम्र पूरी होते ही वो ज़रा जो दहेज या जो उपहार उसे मिले हैं वे सभी उस पत्नी को सौंपना जरूरी है। और यदि उसकी मृत्यु हो जाती है तो ऐसी परिस्थितियों में ये सारी चीज़ें उसके वारिसों के जो है ट्रांसफ़र की जाएंगी, अन्य कोई व्यक्ति इस पर जो है दावा नहीं कर सकता। इससे संबंधित और भी काफ़ी अच्छे हम कहें प्रावधान या कठोर प्रावधान यहाँ किए गए हैं, उनको भी हम पढ़ेंगे। और यदि कोई व्यक्ति दहेज जो उस पत्नी को दहेज मिला है, उपहार मिले हैं, उन्हें लौटाने से मना करता है, तो उसके लिए भी यहाँ पर दंड का प्रावधान किया गया है साथियों। चलिए अपराधों का संज्ञान लेना, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और काफ़ी अच्छा है। देखो जैसा कि हमने बात करें अपराधों का संज्ञान, सबसे पहले तो अपराधों का संज्ञान मैं यह कहूँ महानगर मजिस्ट्रेट और प्रथम वर्ग के न्यायिक मजिस्ट्रेट के अतिरिक्त जो नीचे के मजिस्ट्रेट हैं उनके द्वारा किसी भी प्रकार का कोई भी अपराध का संज्ञान नहीं लिया जा सकता। इस एक्ट में यह साफ-साफ प्रावधान किया गया है साथियों। चलिए आगे हम बात करते हैं इसके बाद में धारा 8, अपराधों का हम बात करें अपराधों का कुछ प्रयोजनों के लिए हम बात करें संज्ञेय और जमानतीय और असमनीय होना। देखो अपराधों का कुछ प्रयोजनों के लिए संज्ञेय यानी कि संज्ञेय अपराध। अब इसमें कौन सी चीजें हैं, वे सभी चीजें आएंगी। यदि किसी महिला की 7 वर्ष के अंदर मृत्यु हो गई, सपोज करो शादी की, तो ऐसी सिचुएशन में ये संगीन अपराध होगा। तो क्या होगा, वो जमा अजमानतीय होगा। यहाँ पर जमानती लिखा हुआ है, आपको यहाँ पर याद रखना है। लेकिन जब हम दो चीजें हैं, एक तो जमानत और एक बिना जमानत वाले। तो जो बिना जमानत वाले हैं वो ऐसी आएंगी जहां पर मृत्यु हो गई तो उसके क्या होगा, अजमानतीय प्रावधानों किए गए हैं। साथ में शमनीय होना, ठीक है। तो आपका यहाँ तक जो है अपराधों का कुछ प्रयोजनों के लिए संगीन अपराध की श्रेणी में आना, अजमानतीय होना और असमनीय होना, यानी कि जिसके लिए माफ नहीं किया जा सकता, ठीक है। आगे हम बात करते हैं धारा 8 के, कुछ मामलों में सबूतों का भार। देखो काफी इंपॉर्टेंट धारा है धारा 8, कुछ मामलों में सबूतों का भार। इसका अर्थ यह है कि यदि आपके ऊपर कोई आरोप लगा दिया गया है, इस धारा में जो प्रावधान किए गए हैं साथियों वो कुछ ऐसे हैं, यदि आप पर दहेज के आरोप लगा दिए गए हैं या आप पर इस एक्ट के अंतर्गत कोई आरोप यदि आपके ऊपर लगाए गए हैं तो आपको खुद को साबित करना होगा कि मैं बेगुनाह हूं, ये पुलिस का काम नहीं है। यानी कि दूसरे हम एक्ट में बात करें, दूसरी धाराओं में यदि हम बात करें तो पुलिस के द्वारा क्या करना पड़ता है, सबूत जुटाने पड़ते हैं आपको गुनहगार साबित करने के लिए कोर्ट में। लेकिन यहां जस्ट अपोजिट है, यहां आपको खुद को सबूत पेश करने होंगे कि साहब मैं क्या हूं, बेगुनाह हूं। समझ रहे हैं? यहां तो पुलिस की भूमिका सिर्फ इतनी है, उन्होंने मामला दर्ज कर दिया, कोर्ट में पेश कर दिया, और जैसा महिला ने कहा वही क्या है, सत्य है, बस। अब आपको पेश कर, आपको ये सबूत पेश करने हैं कि साहब मैं बेगुनाह हूं। चलिए, दहेज निषेध अधिकारी की नियुक्ति, राज्य सरकार द्वारा दहेज निषेध अधिकारी की नियुक्ति की जा सकती है। वो कितने भी ऐसे दहेज निषेध अधिकारी नियुक्त कर सकती है, उनका क्षेत्राधिकार निश्चित कर सकती है कि भाई कितने क्षेत्र विशेष पर एक दहेज निषेध अधिकारी की नियुक्ति की जाएगी। जैसा कि वर्तमान में महिला थानों के माध्यम से हम बात करें, परामर्श केंद्रों के माध्यम से इस प्रकार के कुछ अधिकारियों की नियुक्ति की गई है। यानी कि प्रत्येक जिले में हम कहें आपको न्यूनतम एक दहेज निषेध अधिकारी तो मिलेगा ही सही, ठीक है। उसकी भूमिका जो है वो अलग बात है। आगे हम बात करें धारा नौ, केंद्र सरकार के नियम बनाने की शक्ति, ठीक है, यानी कि इस एक्ट को प्रभावी करने के लिए केंद्र सरकार नियम कानून कायदे बना सकती है। साथ में हम बात करें धारा दस इस बात का प्रावधान करती है कि राज्य सरकार भी इस एक्ट को प्रभावी बनने के प्रभावी करने के लिए नियम कानून बना सकती है, उन्हें लागू कर सकती है। साथियों, तो उम्मीद करता हूं आपकी ये दस धाराएं आपको समझ में आ गई होंगी। ये बेसिक स्ट्रक्चर है। इसके बाद में अब हम जो इसकी मूल संरचना यानी कि बिल्कुल खुल के हम धारा एक से लेकर धारा दस तक और प्लस आपकी जो तीन अतिरिक्त धाराएं हैं उनके बारे में अगली कक्षा में बात करेंगे। साथियों, उम्मीद करता हूं आपको यहाँ तक की सभी चीज़ें काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आई होंगी। यदि आपको हमारी अध्ययन सामग्री और कंटेंट पसंद आ रहा है साथियों, तो आपसे निवेदन है आप अधिक से अधिक लोगों के लोगों के साथ इस कंटेंट और अध्ययन सामग्री को शेयर करें, साथ में वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट भी करें, और आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इसी प्रकार का कंटेंट और अध्ययन सामग्री तुरंत प्रभाव से जैसे ही हमारे द्वारा अपलोड किया जाता है आपको मिल सके। इसके लिए आपको चैनल पर जाना है, चैनल सब्सक्राइब करना है और साथ में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना है। तो साथियों, उम्मीद करता हूं आज की कक्षा आपको पसंद आई होगी। अगली कक्षा में हम इससे संबंधित सभी प्रावधानों के बारे में बात करेंगे। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप सभी से विदा लेना चाहता हूं। जय हिंद, जय भारत मेरे साथियों।